अयोध्या में स्थित एक विद्यालय में वार्षिकोत्सव समारोह के मौके पर डिप्टी सीएम ने निकाय चुनाव पर बात की। उन्होंने कहा कि निकाय चुनाव के लिए हम पूरी तरीके से तैयार हैं। सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आने के बाद हम चुनाव प्रक्रिया में चले जाएंगे। निष्पक्ष चुनाव हो यह चाहेंगे। वहीं उमेश पाल हत्याकांड मामले पर उन्होंने कहा कि एसटीएफ लगातार कार्रवाई कर रही है, एक एक अपराधी को पकड़ा जाएगा, कानून के तहत कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान पर उन्होंने कहा कि यह दुखद है कि हमारी संस्कृति पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगना चाहिए। किसी को भी भगवान राम पर प्रश्न चिन्ह लगाना किसी के बस की बात नहीं। वहीं राहुल गांधी के सवाल पर उन्होंने कहा कि भारत के नागरिक होने के नाते इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। प्रदेश की जनता इसका मुंहतोड़ जवाब समय आने पर देगी। वहीं अयोध्या पहुंचने पर उनका भाजपा कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया।
देखिए, हम पूरी तरह से तैयार हैं। माननीय न्यायालय के निर्णय की हम लोग प्रतीक्षा में हैं। जैसे ही सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय आएगा, हम चुनाव प्रक्रिया में चले जाएंगे और निष्पक्ष चुनाव हो और सभी लोगों को साथ लेकर के चल कर के हो। हमारे ओबीसी समाज के भाई बहनों को, एससी समाज के भाई बहनों को, महिलाओं को, सबको साथ लेकर के हम लोग। पुलिस और एसटीएफ लगातार कार्रवाई कर रही है। हम फिर पुनः यह बात दोहराते हैं, एक एक अपराधी को पकड़ेंगे और कानून के तहत कड़ी से कड़ी सजा देंगे। दुखद है, हमारी संस्कृति पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाना चाहिए किसी को भी। और मैं आप लोगों से भी अपील करता हूं कि आप भी सब हमारी संस्कृति के हिस्सेदार हैं, उनसे पूछिए क्या ये उचित है? भगवान राम पर प्रश्न चिन्ह लगाना किसी के बस की बात नहीं है। देखिए, जिस ढंग से राहुल गांधी जी और कांग्रेस पार्टी चल रही है, वो दिन प्रतिदिन अपने कार्यों की वजह से ही रसातल में जा रहे हैं। कल उनका आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा होगा, उन्होंने कहा कि ये दुर्भाग्य है कि मैं सांसद हूँ। जब किसी व्यक्ति को अपने पर ये सांसद होने पर दुर्भाग्य है, तो किस प्रकार उनकी विचारधारा होगी, कैसे उनके कार्य होंगे, किस ढंग से वो देश को चलाएंगे, किस ढंग से अपनी पार्टी को चला रहे हैं। दिन प्रतिदिन अपनी पार्टी को रसातल में ले जा रहे हैं। मुझे कोई कष्ट नहीं है, प्रदेश और देश की जनता को कोई कष्ट नहीं है, लेकिन देश के बारे में यदि कोई बात ऐसी कहेंगे जिससे देश को क्षति पहुंचेगी, भारत माता को क्षति पहुंचेगी, तो हम भारत के नागरिक होने के नाते इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। प्रदेश की जनता इसका मुंहतोड़ जवाब समय आने पर।